हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, ज़बरदस्त होंगे। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे BPSC TRE 2.0 2023 में जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उसको हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैं करवा रही हूँ, आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, चाहे वो एनबीएस हो, चाहे वो ये बीपीएससी हो या फिर कोई सा भी टीजीटी एग्जाम हो, वहाँ पे जो कॉन्सेप्ट होते हैं वो रिपीट होते हैं। तो इस बात को गांठ बांध लो, ये नहीं है कि अगर आपको डी ट्रिपल एस बी देना है तो केवल उसी का पी-, अ, मतलब प्रीवियस ईयर सॉल्व करिए, या फिर एनबीएस देना है तो केवल उसका प्रीवियस ईयर सॉल्व करिए, ऐसा नहीं है। अगर आपको कोई सा भी टीजीटी एग्जाम देना है तो यहाँ पे मैं जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको सॉल्व करवा रही हूँ, आप सारा देख के जाइएगा, आपको काफ़ी ऐसे कॉन्सेप्ट होंगे जो कि रिपीट होते हुए दिखाई देंगे। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं और इसको हम थोड़ा उल्टा स्टार्ट करेंगे, मतलब क्वेश्चन नंबर 50 से उल्टा चलेंगे। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, which of the following functions is performed by the Malpighian tubule in cockroach. Cockroach में जो मैल्पीघियन ट्यूब्यूल होता है उसका क्या फंक्शन होता है, क्या काम होता है? एक्सक्रीशन, ब्लड सर्कुलेशन या फिर डाइजेशन या फिर more than one of the above या फिर नन ऑफ the above. तो इस तरह के यहाँ पे ऑप्शन, अ, मैक्सिमम क्वेश्चन में बनाए गए हैं इस बार। तो देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, जो मैल्पीघियन ट्यूब्यूल होता है कॉकरोच में उसका मेन फंक्शन क्या होता है? तो जो मैल्पीघियन ट्यूब्यूल होता है उसका फंक्शन होता है एक्सक्रीशन। क्या होता है? एक्सक्रीशन। और एक्सक्रीशन के साथ साथ में क्या होता है? ऑस्मोटिक बैलेंस। ऑस्मोटिक बैलेंस यानी हम ये कह सकते हैं, जैसे हमारे केस में क्या होता है, हमारी किडनी होती है, तो किडनी क्या करता है, एक्सक्रीशन प्लस ऑस्मो रेगुलेशन या फिर हम बोले तो ऑस्मोटिक बैलेंस। ठीक उसी तरह से कॉकरोच के केस में मैल्पीघियन ट्यूब्यूल क्या करता है, एक्सक्रीशन प्लस ऑस्मोटिक बैलेंस। यहाँ पे ऑस्मोटिक बैलेंस दिया नहीं है तो हमारा राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्सक्रीशन। ब्लड सर्कुलेशन, डाइजेशन, ये सब यहाँ पे आंसर नहीं है, तो हमारा जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, एक्सक्रीशन। देखिए यहाँ पे ये कॉकरोच का स्ट्रक्चर है, जहां पे आपको ये दिख रहा होगा मैल्पीघियन ट्यूब्यूल, ये रहा, ये है मैल्पीघियन ट्यूब्यूल। ये जो आपको इस तरह से धागे नुमा ये स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसी को हम क्या बोलते हैं, मैल्पीघियन ट्यूब्यूल, जो कि एक्सक्रीशन में हेल्प करता है। और देखिए यहाँ से एक बहुत ही प्यारा क्वेश्चन बनता है कि मैल्पीघियन ट्यूब्यूल किसके किसके बीच में पाया जाता है। यहाँ पे दिया तो नहीं है, लेकिन देखिए ये दिया है मिडगट और इसके पीछे यहाँ कहीं पे होता है हमारा हाइंड गट। तो आपसे पूछा जाता है मैल्पीघियन ट्यूब्यूल किसके किसके बीच में होता है, तो आप याद रखना मिडगट प्लस हाइंड गट के बीच में होता है। ये भी क्वेश्चन यहाँ से बनता है। देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, द यंगेस्ट, एक सेकेंड, हाँ, the youngest secondary xylem occurs, जो यंगेस्ट सेकेंडरी जाइलम होता है वो कहाँ पे पाया जाता है? Just inside the phellogen, just outside the phellogen, just inside the vascular cambium, या फिर more than one of the above, या फिर नन ऑफ the above. तो यहाँ पे देखिए जो यंगेस्ट सेकेंडरी जाइलम होता है वो पाया जाता है inside cambium, inside vascular cambium. और जो सेकेंडरी फ्लोएम होता है, यहाँ पे तो हमसे सेकेंडरी जाइलम पूछा है, लेकिन हम अगर बात करें सेकेंडरी फ्लोएम की तो वो होता है आउटसाइड द कैम्बियम। तो इसको आप याद रखेंगे, सेकेंडरी जाइलम होता है इनसाइड द वैस्कुलर कैम्बियम और जो सेकेंडरी फ्लोएम होता है वो होता है आउटसाइड द वैस्कुलर कैम्बियम। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? Just inside the vascular cambium, ये हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Dengue fever is caused by, जो डेंगू फीवर होता है वो किसके थ्रू होता है? DNA containing arbovirus, RNA containing arbovirus, या फिर पैरामिक्सोवायरस, या फिर more than one of the above, या फिर नन ऑफ द एबव। तो यहाँ पे देखिए जो डेंगू फीवर होता है वो अर्बोवायरस के थ्रू होता है, अर्बोवायरस के थ्रू होता है। लेकिन अब यहाँ पे आपको कंफ्यूज कर दिया कि वो डीएनए कंटेनिंग होता है या फिर आरएनए कंटेनिंग होता है। तो देखिए जो अर्बोवायरस होता है वो हमारा आरएनए कंटेनिंग होता है। क्या होता है? RNA containing. तो यहाँ से तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा आरएनए कंटेनिंग अर्बोवायरस। और यहाँ पे आपसे एक और क्वेश्चन बन सकता है, मान लीजिए यहाँ पे हमने ये पढ़ लिया डेंगू फीवर जो है वो अर्बोवायरस के थ्रू होता है, लेकिन प्रीवियस ईयर सॉल्व करने का मतलब यह है कि उससे रिलेटेड और भी कॉन्सेप्ट को आप जानिए। तो आपसे अगर ये पूछे कि अर्बोवायरस किस फैमिली से बिलोंग करता है तो आप क्या बताएंगे? तो, तो जो अर्बोवायरस है उसकी फैमिली है फ्लेविविरिडी, फ्लेविविरिडी। ये भी आपसे जो है पूछा जा सकता है। जो अर्बोवायरस होता है उसकी फैमिली क्या है? फ्लेविविरिडी, फ्लेविविरिडी। और यहाँ पे देखिए ये जो, जो डेंगू फीवर होता है ये क्या होता है? Vector borne viral disease. Viral disease क्यों है? क्योंकि ये वायरस के थ्रू हो रहा है। अब यहाँ पे वेक्टर बॉर्न का क्या मतलब है कि यहाँ पे मतलब वेक्टर होता है, एक कैरियर होता है। तो आप सबको पता है जो डेंगू फीवर है वो एडीज मॉस्किटो के थ्रू होता है, यानी उसके थ्रू, अ, क्या होता है, अ, फैलता है, वो उसके कैरियर का काम करता है। इस वजह से हम डेंगू फीवर को क्या बोल सकते हैं? वेक्टर बॉर्न वायरल डिजीज। किसके थ्रू होता है? अर्बोवायरस के थ्रू। अर्बोवायरस की फैमिली क्या है? फ्लेविविरिडी। जो अर्बोवायरस है वो डीएनए कंटेनिंग है कि आरएनए कंटेनिंग? तो आरएनए कंटेनिंग। तो इन सब पॉइंट को आप याद रखेंगे। यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताती हूँ वायरस से रिलेटेड। देखिए जि-, जितने भी प्लांट वायरस होते हैं, पीटी मतलब क्या है? प्लांट। जितने भी प्लांट वायरस होते हैं वो होते हैं सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए।
सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए। और जो एनिमल वायरस होते हैं, यानी जो कि एनिमल में डिजीज कॉज करते हैं, वो क्या होते हैं? सिंगल स्ट्रैंडेड या फिर डबल डबल स्ट्रैंडेड आरएनए या फिर डबल स्ट्रैंडेड डीएनए। ये ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है। और एक पॉइंट याद रखना, जो बैक्टीरियोफेज होता है, बैक्टीरियोफेज ये भी क्या होता है? एक वायरस होता है। इसको बैक्टीरिया समझ के बैक्टीरिया जैसे कह, कहते हैं ना कि आ, वो जो एक मूवी आई थी उसका डायलॉग पुष्पा वाला, वही मतलब यहाँ पे क्या है, बैक्टीरियोफेज है। तो बैक्टीरियोफेज नाम सुन के बैक्टीरिया मत समझना इसको, ये क्या है? वायरस है। और कैसा वायरस है? Double stranded DNA virus, double stranded DNA. और ये क्वेश्चन काफी बार पूछा गया है कि जो बैक्टीरियोफेज होता है उसमें क्या पाया जाता है, मतलब सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए या फिर डबल स्ट्रैंडेड आरएनए या फिर डबल स्ट्रैंडेड डीएनए या फिर सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए। तो आप क्या याद रखेंगे, जो बैक्टीरियोफेज होता है वहां पे डबल स्ट्रैंडेड आरएनए पाया जाता है, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए पाया जाता है। जो प्लांट वायरस होते हैं उनमें क्या होता है, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होता है। जो कंफ्यूजन होगा, मतलब कंफ्यूजन नहीं, देखो प्लांट में तो हमने याद कर लिया सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए, बैक्टीरियोफेज में फेज में याद कर लिया डबल स्ट्रैंडेड आरएनए। एनिमल में क्या होगा, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होगा या फिर डबल स्ट्रैंडेड आरएनए होगा या फिर डबल स्ट्रैंडेड डीएनए होगा। तो यहाँ पे तीन तरह के वायरस हो सकते हैं, तो इसको भी आप जो है याद रखेंगे। सबसे ज्यादा जो पूछा जाता है वो पूछा जाता है बैक्टीरियोफेज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, ये है हमारा, नहीं नहीं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा missing link between birds and reptile. जो बर्ड और रेप्टाइल के बीच की मिसिंग लिंक है, मिसिंग लिंक या फिर हम कई बार बोलते हैं कनेक्टिंग लिंक, यानी बर्ड और रेप्टाइल्स के बीच की जो कनेक्टिंग लिंक है वो क्या है, आर्कियोप्टेरिक्स। क्या है, आर्कियोप्टेरिक्स। ये ये तो मतलब सबको पता होता है, आर्कियोप्टेरिक्स, इसमें कुछ भी समझाने को है ही नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, the nodes of Ranvier are found in. जो नोड्स ऑफ रेनवियर है वो कहाँ पे पाया जाता है, नर्व सेल्स में, हार्ट सेल्स में, लिवर सेल्स में, या फिर more than one of the above, या फिर नन ऑफ the above. तो यहाँ पे क्या होगा, जो नोड ऑफ रेनवियर है वो नर्व सेल में पाया जाता है। कहाँ पे पाया जाता है, नर्व सेल में। ये भी बहुत ही इजी क्वेश्चन है, स्ट्रक्चर से क्वेश्चन है। हार्ट सेल में ऐसा कोई हमने वो पढ़ा नहीं है कि node of Ranvier, liver cell में भी ऐसा कुछ हमने पढ़ा नहीं है। तो जो नोड ऑफ रेनवियर होता है वो नर्व सेल में होता है। और हम आपको अभी दिखाते हैं कि नोड्स ऑफ रेनवियर होता कहाँ पे है, क्योंकि कभी कभी पूछते हैं उसका पोजिशन, मतलब कहाँ पे होता है, तो उसको भी अभी दिखाते हैं।
तो देखिए ये है स्ट्रक्चर हमारा न्यूरॉन का। न्यूरॉन में क्या क्या होता है ये भी देख लीजिए। सबसे पहले यहाँ पे होता है डेंड्राइट, ये होता है बीच में हमारा न्यूक्लियस, और ये जो पूरा है इसको हम बोलते हैं सेल बॉडी। और ये, ये जो यहाँ से ऐसे निकलता है पतली, पतला सा, उसको हम बोलते हैं एक्सॉन, एक्सॉन। और यहाँ पे इस तरह से जो आपको दिख रहा है ये है हमारा माइलिन शीथ, माइलिन शीथ। और इसके अंदर में जो आपको ये ऑरेंज कलर का दिख रहा है ये है हमारा स्वान सेल। उसके बाद ये माइलिन शीथ के बीच में जो गैप है, माइलिन शीथ के बीच में जो गैप है वही हमारा क्या है, नोड ऑफ रेनवियर। और यहाँ पे लास्ट में क्या है हमारा एक्सॉन टर्मिनल। और यहाँ पे भी आप ऐसे देखेंगे सर, सर्कुलर स्ट्रक्चर होता है फूला हुआ सा, उसको हम बोलते हैं synaptic knob, knob, synaptic knob. तो देखिए आपसे ये पूछा गया था कि नर्व सेल किस, सॉरी नोड ऑफ रेनवियर कहाँ पाया जाता है, तो नर्व सेल में पाया जाता है। कभी-कभी ये भी पूछते हैं कि नोड ऑफ रेनवियर किसके किसके बीच में पाया जाता है, मतलब इस तरह से उसका एग्जैक्ट लोकेशन पूछ लेंगे। तो आप क्या बताएंगे, gap between two myelin sheath. देखो ये क्या है, माइलिन शीथ, ये क्या है, माइलिन शीथ। इसके बीच में जो गैप है इसी को हम क्या बोल रहे हैं, नोड ऑफ रेनवियर। यानी हम ये कह सकते हैं gap between two myelin sheath is node of Ranvier. तो इस तरह से भी क्वेश्चन यहाँ से आपसे पूछे जा सकते हैं, तो इसको भी समझ लेना। तो ये क्वेश्चन तो आपको समझ में आ ही गया, node of Ranvier nerve cell में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या है, which of the following is not a function of vacuoles in plants. Plant में वैक्यूल का फंक्शन क्या नहीं है, ध्यान से देखना, नहीं है। They store toxic metabolic waste, ये सही है। They help in process of cell division, नहीं, ये गलत है। They help to maintain turgidity या फिर रिजिडिटी, तो ये बिल्कुल सही है। जो वैक्यूल होता है वो टॉक्सिक मेटाबॉलिक वेस्ट को स्टोर करने में हेल्प करता है। जो वैक्यूल होता है वो टर्जिडिटी या फिर रिजिडिटी को मेंटेन करता है। इसके अलावा जो वैक्यूल होता है वो वाटर को, न्यूट्रिएंट्स को, शुगर को, सॉल्ट को, पिगमेंट को होल्ड करता है। यानी इसमें जो है water, nutrient, sugar, salt, pigment, ये सब चीज़ें जो है पाई जाती हैं। लेकिन जो वैक्यूल होता है वो सेल डिवीजन में हेल्प नहीं करता है। और आपसे ये पूछा है कि वैक्यूल का फंक्शन क्या नहीं है, तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो हो जाएगा they help in process of cell division. ये स्टेटमेंट क्या है, रॉन्ग है। ये किसी भी प्रकार के सेल डिवीजन में हेल्प नहीं करता। इसका तीन फंक्शन मैंने आपको बताया। ये, ये जो है टॉक्सिक मेटाबॉलिक वेस्ट को क्या करता है, स्टोर करता है, टर्जिडिटी या फिर रिजिडिटी को मेंटेन करता है, और ये कई तरह के न्यूट्रिएंट जैसे कि शुगर, सॉल्ट, पिगमेंट, वाटर, इन सारी चीज़ों को क्या करता है, स्टोर करता है या फिर होल्ड करता है।
उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, in amoeba food is digested in. जो अमीबा होता है फूड कहाँ पे डाइजेस्ट होता है? फूड वैक्यूल में, माइटोकॉन्ड्रिया में, स्यूडोपोडिया में, या फिर more than one of the above, या फिर नन ऑफ the above. तो जो अमीबा होता है फूड कहाँ पे डाइजेस्ट होता है? तो वो है हमारा फूड वैक्यूल, फूड वैक्यूल। अब यहाँ पे देखिए जो स्यूडोपोडिया होता है, स्यूडोपोडिया भी अमीबा में पाया जाता है, लेकिन स्यूडोपोडिया क्या करता है, ये उसके लोकोमोशन में हेल्प करता है, ये उसके लोकोमोशन में हेल्प करता है, लेकिन फूड डाइजेशन में हेल्प जो करता है वो है हमारा फूड वैक्यूल। स्यूडोपोडिया किसमें हेल्प करता है? लोकोमोशन में। ये दोनों ही स्ट्रक्चर अमीबा से रिलेटेड हैं, लेकिन आपसे पूछा फूड डाइजेशन, तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? Food vacuole. नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 143, इसको ऐसे ही देख लो, इधर मत ध्यान देना 140 की तरफ, इसको देखना। देखो, an unripe green fruit changes colour when it ripens, यानी एक जो है आप अनराइपन यानी जो कच्चा कोई सा भी फल ले लीजिए, जैसे कि आम का एग्जांपल हम लेते हैं, एक कच्चा आम है, लेकिन जब वो पक जाता है तो उसका कलर चेंज हो जाता है, उसका कलर चेंज हो जाता है, चाहे वो येलो हो जाए या फिर ऑरेंज हो जाए। ठीक इसी तरह से जैसे कि टमाटर हो गया, जब वो कच्चा होता है तो ग्रीन होता है, लेकिन पकने के बाद कैसा हो जाता है, रेड हो जाता है। तो ऐसा क्यों होता है, द रीजन इज, आपको इसका रीजन बताना है। तो ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है कि मतलब कोई भी चीज़ जो हरा है उसमें क्या होता है, क्लोरोफिल, और जब वो कलरफुल हो जाता है तो वहां पे क्या होता है, क्रोमोप्लास्ट। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है, क्रोमोप्लास्ट चेंजेस टू क्लोरोफिल। हम यहाँ क्वेश्चन में क्या दिया है, जो ग्रीन फ्रूट है वो पकने के बाद कलर में चेंज हो रहा, यानी यहाँ क्रोमोप्लास्ट चेंज नहीं हो रहा क्लोरोफिल में, यहाँ पे क्लोरोफिल चेंज हो रहा है क्रोमोप्लास्ट में, या फिर हम बोले कि क्लोरोप्लास्ट चेंज हो रहा है क्रोमोप्लास्ट में। तो ये यहाँ भी देखो chromoplast change in chromosome, logy chromosome का तो इससे कोई लेना देना है ही नहीं, यहाँ पे जो लेना देना है वो है क्लोरोप्लास्ट और क्रोमोप्लास्ट का। तो यहाँ पे भी ये रॉन्ग है, उल्टा लिख दिया है, लेकिन जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है क्लोरोप्लास्ट चेंजेस टू क्रोमोप्लास्ट। क्यों? क्योंकि जब वो हरा है वहां पे क्लोरोप्लास्ट है, जब वो पक गया वहां पे क्रोमोप्लास्ट है, यानी क्लोरोप्लास्ट क्रोमोप्लास्ट में क्या हो गया, चेंज हो गया। यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या है, the most conducive pH range for the life of fresh water plants and animal. ऐसे पेड़ पौधे या फिर जंतु जो कि फ्रेश वाटर में रहते हैं, जो कि नदियों, समुद्रों, तालाबों में रहते हैं, उनके लिए पीएच वैल्यू क्या होनी चाहिए, पीएच रेंज क्या होनी चाहिए। देखो हम मतलब कोई भी एनिमल हो या फिर प्लांट हो, जब वो फ्रेश वाटर में रह रहा है तो हम ये सोचेंगे जो उसका पीएच है वो कैसा होना चाहिए, न्यूट्रल होना चाहिए। कैसा होना चाहिए, न्यूट्रल। अगर वो बहुत ज़्यादा बेसिक हो जाएगा तो भी दिक्कत है, अगर वो एसिडिक हो जाएगा तो भी दिक्कत है। तो यहाँ पे 3.5 क्या है, ये एक मतलब एसिडिक नेचर को दिखा रहा है, तो ये तो हमारा ऑप्शन नहीं होगा। नाइन पॉइंट जीरो से टेन पॉइंट फाइव यानी नाइन से टेन के बीच में जो पीएच है वो तो बेसिक हो जाएगा, यानी ये हो गया हमारा बेसिक, ये हो गया हमारा एसिडिक। लेकिन हमको कैसा पीएच चाहिए, न्यूट्रल। तो जो 6.5 टू 7.5 के बीच में पीएच है वो हमारा कैसा होगा, न्यूट्रल। और न्यूट्रल पीएच ही न्यूट्रल पीएच ही किसी भी फ्रेश वाटर प्लांट या एनिमल के लिए सबसे बेस्ट होगा। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, 6.5 टू 7.5। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे, the tube connecting kidney with urinary bladder in human beings. अब देखिए मैंने आपसे क्यों बोला कि कोई सा भी एग्जाम दो आपको सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाने हैं। अभी आप अगर इसके पिछले वीडियोस को देखे होंगे तो मैंने आपको एनवीएस का पेपर सॉल्व करवाया, वहां पर भी इस तरह का क्वेश्चन था। वहां पे क्या था, आपसे सीक्वेंस पूछ लिया कि बताइए मतलब किडनी का सीक्वेंस क्या है, तो वहां पे भी हमने सेम यही कॉन्सेप्ट लगाया। जैसे कि हमने वहां भी आपको ऐसे फिगर बना के बताया कि ये हो गया हमारा किडनी और यहाँ से निकलेगा यूरेटर, आगे ये जाएगा यूरिनरी ब्लैडर में और यहाँ से हमारा ओपन होगा यूरेथ्रा। तो वहाँ, वहाँ पे सीक्वेंस बता, बताना था, तो हमने बताया ये किडनी है, ये ये यूरेटर है, ये यूरिनरी ब्लैडर है और ये यूरेथ्रा है। आ, आ, और यहाँ पे क्या पूछा है, the tube connecting kidney with urinary bladder. तो ये है हमारा यूरिनरी ब्लैडर, ये है हमारा किडनी, इसको कनेक्ट कौन कर रहा है, यूरेटर। कौन कनेक्ट कर रहा है, यूरेटर। तो यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, यानी देखा जाए तो सेम वही कॉन्सेप्ट लग रहा है। वहां पे सीक्वेंस पूछा, यहाँ पे पूछ लिया कि दोनों के बीच में क्या है, तो सिंपल सा सेम टू सेम वही क्वेश्चन है। तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the contraction and expansion movement of wall of food pipe is known as. यानी जो देखो जब हम खाना खाते हैं तो जो फूड पाइप होता है, जो फूड पाइप होता है यानी इस तरह से हमारा फूड पाइप होता है, उसके बाद यहाँ से ये स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, ये सब स्टार्ट होता है। तो देखो जो फूड पाइप होता है, जब मान लीजिए यहाँ पे खाना गया, खाना जहाँ गया वो रीजन फूल जाएगा, जैसे ही खाना आगे बढ़ा वो फिर से इस तरह से जैसे था वैसे ही हो जाएगा। जैसे जैसे आगे बढ़ता जाएगा तो वो मूवमेंट कुछ इस तरह से होता है, ये मूवमेंट कुछ इस तरह से होता है। जैसे जैसे खाना आगे बढ़ता जाएगा वो पीछे से सही मतलब सीधा होता जाएगा। तो ऐसे मूवमेंट को हम बोलते हैं पेरिस्टालसिस मूवमेंट। तो आपसे यही पूछा जा रहा है contraction and expansion movement of the wall of food pipe, उसको हम बोलते हैं पेरिस्टालसिस मूवमेंट, पेरिस्टालसिस मूवमेंट। अब यहाँ पे देखिए ट्रांसलोकेशन क्या होता है। ट्रांसलोकेशन, ट्रांसलोकेशन एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसके थ्रू प्लांट के अंदर में कोई भी ट्रांसपोर्ट किया जाता है, चाहे वो शुगर हो गया, ऑर्गेनिक कंपाउंड हो गया, आयंस हो गया, यानी कोई भी न्यूट्रिएंट जब हम प्लांट के अंदर में उसका ट्रांसपोर्ट करते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, ट्रांसलोकेशन, ट्रांसलोकेशन। और ट्रांसपिरेशन क्या होता है, release of water vapour in the atmosphere, यानी जब स्टोमेटा के थ्रू जो हमारे प्लांट होते हैं उनकी जो पत्तियां होती हैं वहां से वाटर वेपर का लॉस होता है, यानी हम कह सकते हैं कि loss of water in the atmosphere through stomata. तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ट्रांसपिरेशन, ट्रांसपिरेशन। तो ये दोनों आपको समझ आ गया। और जो हमारा फूड पाइप है वहां पे होता है पेरिस्टालसिस मूवमेंट, तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या है, the main site of photosynthesis in the cell of leaf. ये तो हमारा ये क्वेश्चन ना, ये हमारे बचपन का प्यार है। कैसे? ये तो सबको पता होता है कि फोटोसिंथेसिस कहाँ होता है। फोटोसिंथेसिस होता है ग्रीन पार्ट ऑफ प्लांट, यानी कि ग्रीन पार्ट ऑफ प्लांट क्या है, क्लोरोप्लास्ट। ये तो सबको पता है कि फोटोसिंथेसिस कहाँ होता है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट देखिए क्या है, ये है आपका केमिस्ट्री का क्वेश्चन। क्या है, Kolbe's electrolytic method can be applied on. जो कोल्बे इलेक्ट्रोलाइटिक मेथड होता है उसको कहाँ पे हम अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए जो कोल्बे रिएक्शन होता है उसको एक नाम और दिया जाता है जिसको बोलते हैं डीकार्बोक्सिलेटिव डाइमेराइजेशन, डीकार्बोक्सिलेटिव डाइमेराइजेशन। अब इसका ये नाम क्यों पड़ा ये अब आप यहाँ से समझिए। देखो यहाँ पे आपको दिया है C H three C double O N A, तो जो कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस होता है वहां पे इस तरह से आपको सॉल्ट दिया जाएगा, चाहे वो C double O N A होगा, चाहे वो सी डबल ओ के होगा, देखो मतलब सी डबल ओ के या फिर सी डबल ओ एन ए, इस तरह के कंपाउंड आपको दिए जाएंगे। अब देखो यहाँ पे ये रिएक्शन होता कैसे है, जो भी यहाँ पे C double O N A है या फिर इस वाले पार्ट में सी डबल ओ ओ के है या फिर इसमें भी सी डबल ओ ओ के है, इसको आप जो है बाहर निकाल देंगे, इसको क्या कर देंगे, रिमूव कर देंगे। अब यहाँ पे बच जाएगा आपका सी एच थ्री रेडिकल, और यहाँ पे क्या बचेगा, C H two, C H two radical, और यहाँ पे क्या है थर्ड वाले में C H double bond C H double bond C H. अब यहाँ से ये निकल गया तो यहाँ भी क्या बन जाएगा, रेडिकल। अब देखो जो रेडिकल मतलब जो एक, एक आपने पढ़ा होगा वुर्ट्ज रिएक्शन, तो वुर्ट्ज रिएक्शन में क्या होता है, वहां पर भी हम रेडिकल बना के दोनों को आपस में जोड़ देते हैं। तो यहाँ पे देखो यह है सी एच थ्री, तो आ, मतलब ये केवल एक ही रेडिकल है। अब इसी का फोटो कॉपी कर लेंगे। मान लीजिए फिर से यहाँ पे हम सी एच थ्री करेंगे, यहाँ पे रेडिकल और दोनों को जोड़ देंगे तो जो हमारा कंपाउंड है वो क्या बन जाएगा, एल्केन। चाहे इसको इस तरह लिखिए चाहे एक में मिला के, यानी सी टू एच सिक्स, इस तरह से आप लिख सकते हैं। और यहाँ पे देखो ये रेडिकल है, ये रेडिकल है, इस रेडिकल को आपस में जोड़ देंगे तो ये क्या बन जाएगा, C H two double bond C H two, यानी ये एल्कीन बन गया। उसके बाद देखिए यहाँ भी फ्री रेडिकल, यहाँ भी फ्री रेडिकल, उन उन दोनों मतलब जो फ्री रेडिकल होते हैं वो आपस में मिलके बॉन्ड बनाते हैं। तो ये हो गया सी एच सी एच, और ये फ्री रेडिकल दोनों आपस में मिलके एक बॉन्ड और बना लेंगे, तो ये बन गया हमारा एल्काइन, ये बन गया एल्कीन, ये बन गया हमारा एल्केन, ये एल्कीन, ये एल्काइन। तो जो यहाँ पे लिखा है Kolbe electrolytic method can be applied on, जहां भी आपको दिखे C double O N A या फिर सी डबल ओ के इस तरह के सॉल्ट दिखें तो आप समझ जाइएगा कि वहां पे कोल्बे इलेक्ट्रोलाइटिक मेथड क्या होगा, अप्लाई होगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, more than one of the above, जो हमारा राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, more than one of the above, क्योंकि यहाँ पे ये तीनों ही क्या हैं, सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, which metal is a part of German silver, which metal is a part of German silver. पता है जर्मन सिल्वर का नाम सुन के एक जो है कहावत याद आता है जिसको बोलते हैं आंख का अंधा नाम नयन सुख, आंख का अंधा नाम नयन सुख। अब हमने इसको क्यों बोला, क्यों? क्योंकि जो जर्मन सिल्वर है यहाँ पे इसके नाम में क्या आ रहा है, सिल्वर। और कई बार ऐसा लगता है कि इसका नाम है जर्मन सिल्वर, यहाँ पे सिल्वर तो पक्का ही होगा, लेकिन जो सरमन जर्मन सिल्वर होता है यहाँ पे जो सिल्वर है वो पाया ही नहीं जाता। इस वजह से हमने बोला आंख का अंधा नाम नयन सुख, इसके पास सिल्वर है ही नहीं, और लेकिन इसका नाम क्या है, सिल्वर, जर्मन सिल्वर। तो देखो यहाँ पे जो कॉपर है ये भी पाया जाता है, जिंक भी पाया जाता है, निकिल भी पाया जाता है। वैसे तो परसेंटेज पूछते नहीं है, लेकिन फिर भी एक बार देख लीजिए, जो कॉपर होता है वो फिफ्टी परसेंट होता है, जिंक नाइनटीन परसेंट होता है, निकिल जो होता है वो थर्टी परसेंट होता है। परसेंटेज बहुत ही कम पूछा जाता है, खासकर यही पूछा जाता है कि कंपोजिशन क्या है। तो हमेशा हमेशा के लिए याद रखना, जो जर्मन सिल्वर है जैसा इसका नाम है वैसा इसका काम नहीं है। जर्मन सिल्वर तो है लेकिन यहाँ पे सिल्वर एब्सेंट होता है, इसके अलावा यहाँ पे आ, कॉपर, जिंक और निकिल पाया जाता है। तो यहाँ भी हमारा जो राइट ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, more than one of the above, more than one of the above. Next question देखिए क्या है, द कलरलेस स्पीसीज is, आपको बताना है इसमें से कौन सा कलरलेस स्पीसीज है। बी सी एल थ्री यानी vanadium chloride, B O S O four या फिर N A three B O four. तो देखिए ये क्वेश्चन मतलब कौन सा कलरलेस है या फिर कलर्ड है, ये भी कई बार घूम घूम के हर एक जो है एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसके कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से यहीं पे आप समझ लीजिए, उसके बाद कहीं भी कैसे भी पूछा जाए आप उसको इजीली सॉल्व कर ले जाएंगे। तो चलिए इसके लिए एक पेज ले लेते हैं और उस पर हम आपको इसे डिटेल में बताते हैं। तो कंपाउंड ध्यान से देख लीजिए, वी सी एल थ्री है, V O S O four है, N A three V O four है। तो इसको हम समझते हैं। तो हमारे पास क्या क्या था, वी सी एल थ्री था, V O S O four था और एक कंपाउंड क्या था, N A three V O four. अब कौन सा कलर्ड होगा, कौन सा कलर्ड नहीं होगा, इसको समझने के लिए आप एक पॉइंट याद रखना, C M I, C M I इसको हम बोलते हैं सेंट्रल मेटल आयन। इसका फुल फॉर्म होता है सेंट्रल मेटल आयन, वो तो मैंने शॉर्टकट में लिख दिया। देखो जो सेंट्रल मेटल आयन होता है, अगर वो अनपेयर्ड होगा, अगर उसमें एन पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे तो वो कैसे होंगे, कलर्ड होंगे। कैसे होंगे, कलर्ड होंगे। तो सबसे पहले आप पॉइंट को याद रखेंगे, अगर सेंट्रल मेटल आयन के पास में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो वो कंपाउंड क्या होगा, कलर्ड होगा। क्यों? क्योंकि जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं उनके बीच में क्या होता है, ट्रांजिशन होता है। ट्रांजिशन के वजह से यहाँ पे जो कंपाउंड है वो कलर्ड होता है। इतना आपको समझ में आया? तो सबसे पहले आप देखेंगे सेंट्रल मेटल, सेंट्रल मेटल यहाँ पे क्या है, वी है, यहाँ पे क्या है, यहाँ भी वी है, यहाँ पे क्या है, यहाँ भी वी है। तो ये हो गया हमारा सेंट्रल मेटल आयन। अब इसका आयन कैसे निकालेंगे ये हम देखते हैं। तो ये आपको समझ आ गया होगा कि सेंट्रल मेटल आयन अगर उसके पास में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो वो कलर्ड होगा। अब देखो जो वेनेडियम क्लोराइड है तो Cl पे क्या होता है, Cl पे माइनस वन होता है, तो V पे कितना चार्ज आएगा, प्लस थ्री। या फिर इसको इस तरह से आप निकाल सकते हैं, मान लीजिए V को मानिए X और Cl three है तो यहाँ पे माइनस थ्री इक्वल जीरो, यानी हम सीधे से बोलें कि ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लीजिए, तो x equal to plus three आ जाएगा, यानी यहाँ पे v, v plus three आ जाएगा, v पे प्लस थ्री आ जाएगा। अभी देखते जाइए, अब यहाँ पे देखिए V O S O four, जो O होता है उसमें माइनस टू होता है, जो एस ओ फोर होता है या इस पे भी माइनस टू चार्ज होता है। अब यहाँ पे x minus two minus two equal to zero, x equal to two two जा फोर, माइनस फोर आएगा और उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस फोर, यानी यहाँ पे v पे क्या आएगा, प्लस फोर, v पे कितना आएगा, प्लस फोर। उसके बाद देखिए जो N A three V O four है, यहाँ पे एन ए पे क्या होता है, प्लस वन होता है, ऑक्सीजन पे क्या होता है, माइनस टू होता है, और यहाँ पे V को x मान लेंगे। अब x हुआ और Na3 है, Na3 है तो ये हो गया प्लस थ्री, एन पे तो प्लस वन होता है लेकिन Na3 है तो प्लस वन इंटू थ्री क्या हो जाएगा, प्लस थ्री, और ओ पे क्या होता है, माइनस टू, और यहाँ पे फोर ओ है यानी चार ऑक्सीजन है तो चार दूनी आठ हो जाएगा, तो यहाँ पे माइनस आठ इक्वल टू जीरो। अब x equal क्या हो जाएगा, यहाँ पे एट में से थ्री गया तो माइनस फाइव हुआ और उधर जाएगा तो प्लस फाइव, यानी यहाँ पे वी पे कितना आ गया प्लस फाइव। अब ये आ गया हमारा central metal ion, central metal ion. तो इसको हम एक बार डिलीट कर लेते हैं, इतना आपको समझ में आ गया होगा। सबसे पहले मैंने आपको बताया कि सेंट्रल मेटल आयन पे अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे तो वो कलर्ड होगा। तो यहाँ पे हमने आयन तो निकाल लिया, अब देखते हैं कि ये कैसे निकालेंगे कि किसके पास अनपेयर्ड है किसके पास पेयर्ड है। तो यहाँ पे हमारा कितना आ गया, बी पे प्लस थ्री आ गया और यहाँ पे B O S O four में प्लस फोर आ गया और यहाँ पे कितना आ गया, बी पे प्लस फाइव आ गया। अब देखिए ये है वेनेडियम, वेनेडियम का इलेक्ट सॉरी वेनेडियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है, twenty three, twenty three, twenty three, यहाँ भी क्या हो जाएगा ट्वेंटी थ्री। देखो यहाँ पे मैं शॉर्टकट में आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख रही हूँ। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको शॉर्टकट वाला इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नहीं आता तो आप उसको सीखिए, और यहाँ अभी मैं सब कुछ नहीं सिखा सकती कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसी में सब कुछ सिखा दो, तो अभी इससे रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है वो मैं आपको बता रही हूँ। अलग वीडियो में मैं आपको ज़रूर बता दूंगी कि किस तरह से कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं, आपको पता भी होगा। तो देखिए यहाँ पे हम जब डी ब्लॉक, जो वेनेडियम है वो डी ब्लॉक से रिलेटेड है, तो यहाँ पे हम इसका जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो सबसे पहले हम लिखेंगे ऑर्गन, तो ऑर्गन में तो 18 इलेक्ट्रॉन होते हैं। उसके बाद यहाँ पे क्या हो जाएगा, three D two, three D two, नहीं ये निकालने के बाद होगा। देखो आ, आ, देखो आर्गन में कितना हुआ, 18 हुआ, 18 दो 20 हुआ, लेकिन हमको तो 23 भरने हैं, तो यहाँ पे ये होगा थ्री डी थ्री, तीन इसमें हो गए और फोर एस टू, एस में टू ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, इससे ज़्यादा हो ही नहीं सकते, तो बाकी जो बचे वो आ जाएंगे डी में। तो यहाँ पे 18 2 20 3 23, यानी यहाँ पे हमारे 23 इलेक्ट्रॉन भर चुके हैं। उसी तरह से इसमें भी लिख लीजिए, आर्गन हो गया 18 और हमको अभी और यहाँ पे 23 करने हैं, तो ये भी क्या हो जाएगा three D three four S two. ठीक उसी तरह से यहाँ भी हो जाएगा, ये हो गया आर्गन 18 three D three four S two, ये हो गया हमारा। तो अब देखिए यहाँ पे जब वेनेडियम पे प्लस थ्री आया, प्लस थ्री मैंने आपको क्या बताया था, जब भी प्लस थ्री हो मतलब जब भी प्लस में हो तो इलेक्ट्रॉन वहां से माइनस करते हैं, अगर माइनस हो तो इलेक्ट्रॉन को ऐड करते हैं। तो यहाँ से हमको इलेक्ट्रॉन को माइनस करना है और कितना माइनस करना है, थ्री में। तो सबसे पहले जो इलेक्ट्रॉन होता है वो आउटर मोस्ट सेल से जाता है, यानी सबसे पहले दो इलेक्ट्रॉन एस से निकलेंगे, उसके बाद एक इलेक्ट्रॉन जो है वो डी थ्री से निकलेगा, यानी यहाँ पे डी के पास कितना बचेगा, Two electron, three D two, यहाँ डी के पास टू इलेक्ट्रॉन। और यहाँ पे देखिए वी के पास प्लस फोर है, यानी हमको फोर इलेक्ट्रॉन निकालने हैं। दो यहाँ से निकलेगा, दो यहाँ से निकलेगा, यानी यहाँ पे डी में वन इलेक्ट्रॉन बचेगा। और यहाँ पे देखिए वी प्लस फाइव है, यानी हमको फाइव इलेक्ट्रॉन निकालने हैं। दो यहाँ से निकलेगा, तीन यहाँ से। डी के पास क्या बचा? जीरो। डी के पास जीरो। डी में कितने सबसेल होते हैं? Five, one two three four five. यहाँ पे फाइव सबसेल हो गए। हमको कितने भरने हैं? टू इलेक्ट्रॉन। यहाँ पे दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। ठीक इसी तरह से यहाँ भी हो जाएंगे फाइव। और यहाँ पे कितना अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है? वन इलेक्ट्रॉन। और यहाँ पे जो डी है वो क्या है? खाली है, इसके पास कोई भी इलेक्ट्रॉन है ही नहीं। तो मैंने आपको क्या बताया, ऐसे कंपाउंड जिनके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है वो क्या होते हैं? कलर्ड होते हैं। यानी V O S O four, V C L three क्या हो जाएगा? कलर्ड हो जाएगा। N A three V O four क्या हो जाएगा? ये मतलब कलर्ड नहीं होगा। तो हम देख लेते हैं क्वेश्चन हमसे पूछा क्या था। ये सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको कहीं भी कंफ्यूजन है तो आप बता सकते हैं, उसको हम किसी और तरह से समझने की कोशिश करेंगे। तो देखिए यही हमारा क्वेश्चन है, हमसे पूछा है कौन सा कलरलेस स्पीसीज है इसमें से। तो कलरलेस कौन सा हो जाएगा? N A three V O four, क्योंकि यहाँ पे डी में क्या है? जीरो इलेक्ट्रॉन है, और यहाँ पे क्या है? डी में वन इलेक्ट्रॉन है। यहाँ पे डी में कितने इलेक्ट्रॉन है? टू इलेक्ट्रॉन है। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है, इस वजह से ये कैसे होंगे? कलर्ड होंगे, लेकिन ये क्या होगा? कलरलेस होगा। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट देखिए क्या है, in chemistry P K A stand for, यानी आप पढ़ते हैं ना P K A value, K A value, तो पी के ए का मतलब क्या होता है? यहाँ पे कई लोग नाम के वजह से सोच लेंगे कि पॉलीमर काइनेटिक एनालॉग होता होगा या फिर फिनाइल कीटोन एसीटेट होगा, होता होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। ये दोनों ही ऑप्शन केवल आपको भ्रमित करने के लिए दिए गए हैं। यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा the symbol for the acid dis, dissociation constant at logarithmic scale. Symbol for the acid dissociation constant at logarithmic scale, ये होता है हमारा पी के ए का वैल्यू। ये पॉलीमर काइनेटिक एनालॉग या फिर फिनाइल कीटोन एसीटेट ऐसा कुछ भी नहीं होता है, तो इसको भी आप याद रखेंगे। देखो ये जो क्वेश्चन है ना, ये आपको एज it is किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। यहाँ से कुछ चेंज तो कर नहीं सकते हैं, उन, उनको ये ऑप्शन तो देना ही पड़ेगा क्योंकि ये सही है। और इनकी जगह पे कुछ मान लो थोड़ा बहुत चेंज भी कर देंगे, लेकिन हमको तो पता रहेगा पी के ए वैल्यू का मतलब क्या होता है। और देखो जो पी के ए वैल्यू होता है उसका, उसको हम किस तरह से लिख सकते हैं, P K A equal to minus log ten K A. इस वजह से हम यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, लॉगरिथमिक स्केल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, N A two C O three dot ten H two O is known as, जो N A two C O three है इसको हम क्या बोलते हैं? सोडियम कार्बोनेट। तो इसे जो है क्या कहते हैं? बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर या फिर वॉशिंग सोडा या फिर more than one of the above या फिर नन ऑफ द एबव। तो देखो यहाँ पे जो हमारा सोडियम कार्बोनेट है उसको हम बोलते हैं वॉशिंग सोडा, यानी जो हमारा राइट आंसर है वो हो जाएगा option number C, washing soda. अब यहाँ पे बात करें अगर बेकिंग सोडा की, तो बेकिंग सोडिक, सोडा का फॉर्मूला क्या होता है? Sodium bicarbonate, N A H C O three, sodium bicarbonate. और जो बेकिंग पाउडर होता है, baking soda, baking powder, baking powder में क्या होता है, यहाँ पे सोडियम बाइकार्बोनेट तो होता ही है, लेकिन इसके साथ में कोई और भी बाइकार्बोनेट हम मिला देंगे और इसके अलावा यहाँ पे कोई भी एसिड सॉल्ट मिला देंगे, तो इसको हम बोलते हैं बेकिंग पाउडर। यानी बेकिंग सोडा क्या है? सोडियम बाइकार्बोनेट, लेकिन बेकिंग पाउडर क्या है? बेकिंग सोडा के साथ साथ में बाइकार्बोनेट प्लस एसिड सॉल्ट। जो बेकिंग पाउडर होता है वो क्या करता है, जैसे मान लीजिए कभी आप डो लगाते हैं किसी चीज़ के लिए, तो उसमें जो फ्लफी अपीयरेंस आता है वो आता है बेकिंग पाउडर की वजह से। जो, जो वॉशिंग सोडा है, कभी-कभी इसका यूज पूछते हैं कि इसका यूज क्या है, तो इसका यूज होता है वाटर सॉफ्टनर की तरह और फिर या फिर हम कह सकते हैं क्लीनिंग प्रोडक्ट की तरह। यानी जो वॉशिंग सोडा है वो वाटर सॉफ्टनिंग में हेल्प करता है और प्रोडक्ट को क्लीन करने में भी इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which acid is present in tomato. Tomato में कौन सा एसिड प्रेजेंट होता है? Citric acid, oxalic acid, lactic acid, more than one of the above या फिर नन ऑफ द अबव। जो टोमेटो होता है इसमें होता है हमारा, टमाटो में क्या होता है? ऑक्जेलिक एसिड। क्या होता है? Oxalic acid. जो सिट्रिक एसिड होता है ये होता है हमारा ले-, लेमन में यानी नींबू में। जो लैक्टिक एसिड होता है ये होता है हमारा मिल्क में। यहाँ पे कुछ और एसिड हम दिखा देते हैं, क्या पता आपसे कभी मैचिंग वाला क्वेश्चन पूछ सकते, सकता है यहाँ से। देखो यहाँ पे जितने भी एसिड दिए हैं ये सब याद कर लेना क्योंकि ये NCERT के एग्जाम्पल हैं। जो विनेगर होता है यानी जो सिरका होता है उसमें होता है एसिडिक एसिड। जो ऑरेंज होता है यहाँ पे होता है सिट्रिक एसिड। टैमरिंड में होता है टार्टरिक एसिड। सोर मिल्क यानी कर्ड, कर्ड में क्या होता है? Lactic acid. लेमन, लेमन में क्या होता है? Citric acid. आंट स्टिंग में क्या होता है? Methanoic acid. जो नेटल स्टिंग होता है उसमें भी क्या, क्या होता है? Methanoic acid. देखो जो नेटल स्टिंग होता है ये एग्जाम्पल भी आपको क्लास नाइन्थ या टेंथ की NCERT में मिल जाएगा, एसिड बेस वाले चैप्टर में यानी टेंथ में। तो यहाँ पे क्या होता है? मिथेनोइक एसिड। आंट स्टिंग या फिर नेटल स्टिंग में क्या होता है? Methanoic acid. उसके अलावा आपको ये सारे तो पता ही होंगे। इसमें जो, जो थोड़ा सा डिफरेंट है वो हमारा टमेरिन। टमेरिन में क्या होता है? Tartaric acid.
तो ये क्वेश्चन तो आपको डिस-, अ, मतलब समझ आ ही गया होगा, जो टमाटो होता है यहाँ पे ऑक्जेलिक एसिड है। आगे बढ़ते हैं, क्या है हमारा question, a drop of a liquid sample was put on the pH paper. एक ड्रॉप जो है किसी लिक्विड का पीएच पेपर पे रखा गया। It was observe that the colour of pH paper turns blue. ये नोटिस किया गया जो पीएच पेपर था उसका कलर क्या हो गया, ब्लू चेंज हो गया। द लिक्विड सैंपल इज, जो लिक्विड का सैंपल है वो क्या है ये हमको यहाँ पे बताना है। तो देखो, a drop of a liquid sample was put on the pH paper, it was observe that the colour of pH paper turns blue. मैंने आपको बताया हुआ है एक ट्रिक, उसको हम बोलते हैं बी आर बी, यानी जो, जो बेस होता है, जो बेस होता है, बी मतलब बेस, बेस क्या करता है, रेड लिटमस पेपर को ब्लू लिटमस पेपर में चेंज कर देता है। और यहाँ पे कलर चेंज होके क्या आ रहा है, ब्लू। यानी यहाँ पे जो भी, जो भी सैंपल होगा वो क्या होगा, हमारा बेस होगा। अब आपको ये देखना है इस ऑप्शन में कहाँ पे बेस है। जो डिस्टिल्ड वाटर है ये तो मतलब इसकी वैल्यू जो है वो न्यूट्रल होती है, तो इससे कोई मतलब यहाँ पे है नहीं, इसका पीएच न्यूट्रल होता है। जो लेमन जूस होता है वो एक प्रकार का एसिड होता है, तो एसिड क्या करता है, ब्लू लिटमस पेपर को रेड में चेंज करता है। लेकिन यहाँ पे जो रेड लिटमस, यहाँ रेड नहीं, मतलब हमको लास्ट रिजल्ट क्या मिल रहा है, ब्लू। तो ब्लू में क्या होता है, मतलब बेस वहां पे होता है। तो लेमन जूस क्या हो गया, एसिड हो गया, तो एसिड तो उसको चेंज करेगा नहीं। अब जो बचा यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सोडियम बाइकार्बोनेट सोल्यूशन। जो सोडियम बाइकार्बोनेट होता है ये कैसा होता है, बेसिक होता है, और बेस ही क्या करता है, लिटमस पेपर को ब्लू में चेंज करता है। तो यहाँ से आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आया होगा। तो चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Ten M L of a solution of N A O H is found to be completely neutralized by 8 ml of a given solution of HCl. If we take 20 ml of same solution of NaOH, the amount of HCl solution the same solution as before, यानी जो पहले HCl था वही है, required to neutralize it will be। आपको क्या बोला जा रहा है, देखो 10 ml of a solution of NaOH, देखो जो NaOH है और यहाँ पे क्या है, HCl है, तो हमको पता है एसिड और बेस मिलके क्या बनाते हैं, सॉल्ट बनाते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सॉल्ट प्लस वाटर बनाते हैं। तो जो ये हो गया हमारा बेस, ये हो गया एसिड। तो यहाँ पे क्या होता है, जब एसिड और बेस मिलते हैं तो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होता है। तो आपसे क्वेश्चन में बोल रहा है कि टेन एम एल क्या है हमारा NaOH है, और एट एम एल क्या है, HCl है, एट एम एल क्या है, HCl है। तो देखो नॉर्मली हम क्या जानते हैं, one mole of NaOH react with one mole of HCl and then it convert into salt and water, यानी एक मोल NaOH react करता है एक मोल HCl के साथ में, तो यहाँ पे न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हमारा कंप्लीट होता है। क्वेश्चन में क्या दिया गया, ten M L of NaOH जब रिएक्ट करता है 8 M L of H C L के साथ में, तब ये यहाँ पे न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होता है। लेकिन आपसे बोला जा रहा है अगर मान लीजिए हम NaOH को 20 एम एल ले लेते हैं, NaOH को 20 एम एल ले लेते हैं, तो HCl कितना लें कि यहाँ पे न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो जाए। तो कुछ भी नहीं, आपको यूनिटरी मेथड लगाना है। जब 10 एम एल ऑक्सीजन, सॉरी, जब 10 एम एल NaOH क्या कर रहा है, 8 एम एल HCl को न्यूट्रलाइज कर रहा है, तो 1 एम एल जो NaOH है वो कितने HCl के द्वारा न्यूट्रलाइज होगा। तो देखो ये 10 एम एल 8 एम एल में कर रहा, अगर हम 1 एम एल NaOH कितने HCl के द्वारा, द्वारा जो है यहाँ पे न्यूट्रलाइज होगा, तो इसको हम क्या बोलेंगे, देखो यहाँ मैं पूरा लिख नहीं रही हूँ, यहाँ हम लिखेंगे 1 mole of NaOH is neutralised by HCl equal to eight by ten. यही तो हम यूनिटरी मेथड में लगाते हैं कि दो रुपए का अगर चार पेन तो एक पेन चार बटे दो यानी दो रुपए का, इस तरह से करते हैं ना कि मतलब दो पेन चार रुपए का तो एक पेन चार बटे दो, यही मेथड यहाँ पे हम लगा रहे हैं कि अगर दस एम एल जो है एट एच सी एल के, eight M L H C L के साथ में मिलकर न्यूट्रलाइज करता है, तो यहाँ पे एक एम एल NaOH क्या करेगा, कितने एच सी एल के साथ में करेगा, एट बाई टेन, इधर एट है इधर टेन, यानी एट बाई टेन। अब आपसे पूछा जा, जा रहा है कि twenty M L N A O H कि, कितने एच सी एल के साथ में न्यूट्रलाइज करेगा, तो यहाँ पे हो जाएगा twenty M L N A O H neutralise by H C L equal to eight by ten into twenty, यहाँ से हो जाएगा टेन टू जा ट्वेंटी, एट टू जा सिक्सटीन, यानी यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, सिक्सटीन, क्या हो जाएगा, सिक्सटीन। लेकिन आपको दिख रहा होगा इसमें जो है कहीं भी सिक्सटीन ऑप्शन नहीं दिया गया है, सिक्सटीन ऑप्शन नहीं दिया गया है, तो इस बार हमारा जो ऑप्शन नंबर होगा वो ई सही होगा, यानी none of the above, none of the above, क्योंकि यहाँ पे सिक्सटीन एम एल आ रहा जबकि यहाँ पे four M L, eight M L, twelve M L, ये हमारा आंसर नहीं है। हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नन ऑफ the above. बाकी इसको सॉल्व कैसे करना है ये मैंने आपको ठीक से बता दिया। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा a solution react with crushed eggshell. यह है हमारा क्वेश्चन। देखो क्या बोला जा रहा है, a solution react with crushed egg shells to give a gas, यानी एक सॉल्यूशन है जो कि एग सेल के साथ में रिएक्ट करता है और वो एक गैस प्रोड्यूस करता है, वहां से एक गैस निकलता है और जो वो गैस निकलता है that turns lime water milky, जो वो गैस निकला वो लाइम वाटर को क्या कर देता है, मिल्की बना देता है। द सॉल्यूशन कंटेन, आपको ये बताना है। देखो यहाँ पे जो गैस निकला उसका नाम नहीं पूछा है, जो कि लाइम वाटर को मिल्की में कन्वर्ट करता है उसका नाम नहीं पूछा है, नहीं तो हम यहीं से बिना कुछ किए इसका आंसर निकाल लेते हैं कि जो गैस है जिस जो लाइम वाटर को मिल्की बना रहा है वो हमारा CO2 होगा, क्योंकि ये हम सबको पता है। लेकिन यहाँ पे ये पूछा जा रहा है कि जो सोल्यूशन है, जो यहाँ पे हमने सोल्यूशन लिया है, जिसको हमने एक एक सेल के साथ में क्रश किया है, जिसको उसको मतलब सॉरी जिस सॉल्यूशन को हमने एक सेल के साथ में रिएक्ट करवाया है उस सॉल्यूशन में कौन सा गैस है ये आपको बताना है। तो देखो यहाँ पे जो एग सेल होता है, यहाँ पे आपको एक थोड़ा सा इंफॉर्मेशन याद रखना होगा कि जो एग सेल होता है वो किसका बना होता है, वो बना होता है कैल्शियम कार्बोनेट का, यानी CaCO3। जो एग सेल होता है वो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, और गैस जो कि लाइम वाटर को मिल्की में कन्वर्ट करता है वो होता है CO2। अब हमको ये देखना है, यहाँ से तो हमको पता चल गया कि जो सोल्यूशन है, सॉरी जो हमारा एग सेल है उसमें क्या है, CaCO3 है, और हमको ये भी पता है यहाँ पे क्या है, solution react with crushed egg cell, यानी एग सेल में क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट। अब यहाँ पे हो गया हमारा सॉल्यूशन, और वो क्या दे रहा है, गैस। गैस कौन सी, जो कि लाइम वाटर को मिल्की में कन्वर्ट करता है, यानी यहाँ पे CO2 हर हालत में आएगा। अब देखना हमको ये है कि हम इस सॉल्यूशन की जगह पे क्या रखें कि ये जो CaCO3 है वहां से CO2 remove हो जाए। तो आप इस ऑप्शन से जो है रख सकते हैं NaCl, HCl, LiCl। तो यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा HCl। अब देखिए कैसे, जब CaCO3 HCl के साथ में रिएक्ट करेगा तो यहाँ से बनेगा CaCl2, Ca यहाँ से Ca, यहाँ से Cl2, यहाँ से 2HCl ले लेंगे तो CaCl2, और इसके साथ में क्या बनेगा, प्लस H2CO3, ये हमारा यहाँ पे बनेगा। अब आप सोचेंगे CO2 कहाँ आया, तो जो H2CO3 होता है ये एक अनस्टेबल कंपाउंड होता है, ये फर्दर जो है टूट जाता है CO2 plus H2O में। जो H2CO3 होता है इसको हम कार्बोनिक एसिड बोलते हैं, ये अनस्टेबल होता है, ये फर्दर डिवाइड हो जाता है CO2 plus H2O में ब्रेक हो जाता है। तो यहाँ से आया हमारा CO2, यानी जो हमारा सोल्यूशन है वो क्या है, HCl। यही यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा HCl। और ये देखो CO2 जो है जब वो रिएक्ट करता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ में, लाइम वाटर के साथ में, तो ये चेंज हो जाता है कैल्शियम कार्बोनेट, और जो कि व्हाइट कलर का होता है, इस वजह से हमारा सोल्यूशन कैसा हो जाता है, मिल्की हो जाता है। तो I hope friends ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आया होगा। अगर हम बात करें हमारा राइट आंसर क्या होगा, तो वो होगा HCl। अब इसको हमने किस तरह से निकाला है ये भी मैंने आपको स्टेप वाइज स्टेप समझा दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, burning of lime to give calcium oxide and carbon dioxide is. Burning of lime. अब अगर आपको याद हो, अगर आपने वीडियोस देखा होगा इसके पीछे जो मैंने एनवीएस का सॉल्व करवाया है, तो वहां भी ये क्वेश्चन जो है एज it is यही नहीं था बस, लेकिन ये कॉन्सेप्ट यही था और मतलब इसी से रिलेटेड क्वेश्चन था, लाइम वाटर मिल्की ये सब इन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चन था। तो यहाँ पे क्या दिया है, बर्निंग ऑफ लाइम।
लाइम हमारा क्या है, अभी हमने पीछे भी देखा सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, ये है हमारा lime water. Burning of lime to give calcium oxide, यहाँ से ये क्या देता है हमको, calcium oxide, C A O, calcium oxide plus carbon dioxide यानी सी ओ टू। क्या पूछा जा रहा है कि ये कौन सा प्रोसेस है, ऑक्सीडेशन प्रोसेस है, डीकम्पोजिशन प्रोसेस है, रिडक्शन प्रोसेस है, more than one of the above या फिर नन ऑफ द एबव। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपसे ये पूछा जाए ये कितने डिग्री सेल्सियस पे होता है, तो ये होता है 800 डिग्री सेल्सियस पे। तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है ये कैसा रिएक्शन है, तो आप जब इस रिएक्शन को देखेंगे बर्निंग ऑफ लाइम, यानी ये हो गया हमारा लाइम, जब हमने इसको बर्न किया तो यहाँ से बना कैल्शियम ऑक्साइड और सी ओ टू। अब आपको बताना है कि ये कौन सा कौन सा प्रोसेस है, ऑक्सीडेशन, डीकम्पोजिशन या फिर रिडक्शन। तो देखिए ये जो हमारा सी ए ओ एच का होल ट्वाइस है, आप अगर इसको ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे ये सी ए ओ और सी ओ टू में क्या हुआ है, ब्रेक हुआ है। क्या हुआ है, ब्रेक हुआ है, डीकम्पोज हुआ है, हम कह सकते हैं डीकम्पोज हुआ है। यानी जब कोई एक ही कंपाउंड एक से अधिक कंपाउंड में टूट जाए, एक से अधिक मॉलिक्यूल या कंपाउंड में टूट जाए, तो उसको हम बोलते हैं डीकम्पोजिशन प्रोसेस। तो यहाँ पे केवल एक ही कंपाउंड था, लेकिन इसके बाद यहाँ पे दो दो कंपाउंड या मॉलिक्यूल बन गए, तो यहाँ पे क्या होगा, इसको हम बोलते हैं decomposition process. Decomposition process, decompose होना मतलब वो उसका खंडन हो जाना, उसके टुकड़े टुकड़े हो जाना, इस तरह से हम कह सकते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन राइट हो जाएगा वो होगा डीकम्पोजिशन प्रोसेस। नेक्स्ट देखिए क्या है, benzene react with chlorine in the presence of light to yield. जो बेंजीन होता है वो क्लोरीन के साथ में क्या करता है, रिएक्ट करता है, तो क्या बनाता है। तो ये बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है। ये है हमारा बेंजीन, जब वो रिएक्ट करता है, यहाँ हमने ले लिया three C L two UV के प्रेजेंस में, यानी सनलाइट के प्रेजेंस में, तो क्या बनाता है। तो देखिए इस तरह से ये हमारा बेंजीन है और यहाँ पे हम C L C L C L C L C L सब तरफ में जोड़ देते हैं, तो ये हो गया हमारा बेंजीन हेक्साक्लोराइड। बेंजीन हेक्साक्लोराइड जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में बी एच सी बोलते हैं। अगर आप इसका फॉर्मूला लिखेंगे तो C six C L six ये हो जाएगा। तो जब बेंजीन जो है क्लोरीन के साथ में सनलाइट के प्रेजेंस में रिएक्ट करता है तो वो बेंजीन हेक्साक्लोराइड बनाता है। ये क्वेश्चन इजी भी है तो सबको पता भी होगा। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, sodium carbonate is a basic salt because it is a salt of. जो सोडियम कार्बोनेट है वो एक बेसिक सॉल्ट है, ऐसा क्यों, मतलब वो किस वजह से बेसिक सॉल्ट है। तो देखिए एसिडिक सॉल्ट, बेसिक सॉल्ट या फिर न्यूट्रल सॉल्ट।
जो न्यूट्रल सॉल्ट होता है वहां पे strong acid plus strong base होता है। जब हमने स्ट्रॉन्ग एसिड लिया प्लस स्ट्रॉन्ग बेस लिया तो जो हमारा सॉल्ट बनता है वो कैसा बनता है, न्यूट्रल। कैसा बनता है, न्यूट्रल। लेकिन मान लीजिए हमने स्ट्रॉन्ग एसिड ले लिया प्लस वीक बेस ले लिया तो यहाँ पे हमारा जो सॉल्ट बनता है वो कैसा बनता है, एसिडिक। जो स्ट्रॉन्ग होगा उसी की तरफ हम झुक जाएंगे। तो यहाँ तो दोनों स्ट्रॉन्ग थे तो ये न्यूट्रल हो गया। यहाँ पे जो हमारा एसिड है वो स्ट्रॉन्ग है, यानी स्ट्रॉन्ग एसिड है तो हमारा सॉल्ट कैसा हो जाएगा, एसिडिक सॉल्ट। लेकिन अगर मान लीजिए वीक एसिड है और स्ट्रॉन्ग बेस है तो यहाँ पे हमारा जो सॉल्ट बनेगा वो भी कैसा बनेगा, बेसिक, बेसिक सॉल्ट, क्योंकि हमारा बेस जो है वो स्ट्रॉन्ग है। तो यहाँ पे आपसे पूछा है बेसिक सॉल्ट क्यों है, क्योंकि यहाँ पे weak acid plus strong base है। क्या है, weak acid plus strong base है। देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, why does carbon form, just a second, why does carbon form compounds mainly through covalent bonding. जो कार्बन होता है वो कोवेलेंट बॉन्डिंग क्यों शो करता है। There are four electrons in outermost orbit. तो ये हम सो, हम सबको पता है जो कार्बन होता है इसका एटॉमिक नंबर सिक्स, तो इसका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा वो होगा टू एंड फोर। तो इसका जो, इसका जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट में इसके जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो कितने होते हैं, फोर। अब यहाँ पे देखिए it requires large amount of energy to form C plus four, तो ऐसा कुछ नहीं है। नेक्स्ट देखिए it shares its valence electron to complete its octet. जो कार्बन होता है वो ना किसी को इलेक्ट्रॉन देता है ना किसी से लेता है, ये क्या करता है उनके साथ में शेयर करता है। जैसे मान लीजिए ये कार्बन है तो ये चार हाइड्रोजन के साथ में क्या करता है, बॉन्ड को शेयर करता है, पूरी तरह से उसे ना तो लेता है ना उसको देता है। तो यानी ये भी सही है कि it shares its valence electron to complete its octet. तो यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा more than one of the above. क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमारा ये ऑप्शन भी सही है और ये ऑप्शन भी सही है, ये जो है ये ऐसा कुछ नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, which of the following reaction displays displacement reaction. कौन सा रिएक्शन है जो कि आपको यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन शो कर रहा है। अब देखिए जब आप इसको देखेंगे तो अभी मैंने आपको बताया जब एक ही कंपाउंड हो और वो एक से अधिक मॉलिक्यूल या कंपाउंड में टूट जाए तो उसको हम बोलते हैं डीकम्पोजिशन रिएक्शन।
डीकम्पोजिशन रिएक्शन, ये हो गया हमारा डीकम्पोजिशन रिएक्शन। और यहाँ पे देखिए जब दो एटम या मॉलिक्यूल जुड़ के कोई एक कंपाउंड बनाते हैं तो उसको हम बोलते हैं addition, addition reaction, addition reaction. देखो यहाँ पे दोनों मिलके एक ही कंपाउंड बना लिए, यानी दोनों ऐड हो गए, ऐड हो गए तो एडिशन रिएक्शन। उसके आगे देखिए two N A plus two H two O. अब यहाँ पे देखो एन ए जो है वो ओ एच के साथ में रिएक्ट कर लिया और एच को क्या कर दिया, डिस्प्लेस कर दिया। एच को क्या कर दिया, डिस्प्लेस कर दिया, वहां से भगा दिया। तो अगर वो एच को डिस्प्लेस कर दिया, यानी ये जो रिएक्शन है हमारा ये कैसा होगा, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। यानी ये क्वेश्चन जो है हमसे क्या पूछा था, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कौन सा है, तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, if the speed and radius of a body moving in a circular path are doubled then the magnitude of centripetal acceleration will be. देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, आ, एक बॉडी है जो कि मूव कर रही है सर्कुलर पाथ पे, इस तरह से एक सर्कुलर पाथ है और एक बॉडी है जो कि इस पे क्या कर रही है, मूव कर रही है। तो यहाँ पे क्या है, if the speed and radius जो है उसका क्या कर दिया जा रहा है, डबल। तो देखो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है, then the magnitude of centripetal acceleration, आपको सेंट्रीपिटल एसिलरेशन का मैग्नीट्यूड बताना है। तो मैंने आपको एनवीएस वाले में भी बताया था कि जब भी कोई बॉडी सर्कुलर पाथ पे मूव करती है तो वहां पे उसके सेंटर की तरफ एक सेंट्रीपिटल एसिलरेशन या फिर फोर्स लगता है। इस तरह से यहाँ पे एक सेंट्रीपिटल फोर्स लगता है जिसको हम लिखते हैं F equal to M V square by R, इस तरह से इसको हम लिखते हैं। अब यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है आपसे, स्पीड को क्या कर दिए, डबल कर दिए, और रेडियस को क्या कर दिए, डबल कर दिए। Speed and radius of a body moving in circular path are double, यानी दोनों को डबल कर दिए। तो एफ डैश इक्वल क्या हो जाएगा, एम तो एज इट इज है और वी को क्या कर दिए, डबल कर दिए, यानी टू वी का स्क्वायर और यहाँ पे टू आर। अब देखो जब टू वी स्क्वायर को आप सॉल्व करोगे तो आ जाएगा टू टू जा फोर वी स्क्वायर। अब यहाँ से टू टू जा फोर ये आ गया। और जब इसको आप सही से लिखेंगे तो एफ डैश इक्वल क्या आ जाएगा, यहाँ पे M V square by R और यहाँ पे एक टू जो है वो टू, यानी जो सेंट्रीपिटल एसिलरेशन है यहाँ पे हमारा वो क्या हो जाएगा, ओवरऑल डबल, क्योंकि एफ इक्वल टू क्या है, M V square by R, M V square की जगह पे हम क्या रख देंगे, एफ, यानी F dash equal to two F, यानी जो हमारा सेंट्रीपिटल एसिलरेशन है वो क्या हो जाएगा, डबल, क्या हो जाएगा, डबल।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, two bullets are fired simultaneously horizontally and with different speed from the same place. यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है दो बुलेट है जिसको हम एक साथ क्या कर रहे हैं, फायर कर रहे हैं, लेकिन दोनों का स्पीड क्या है, डिफरेंट है। और कैसे फायर किए हैं, हॉरिजॉन्टली इस तरह से, लेकिन दोनों का स्पीड क्या है, डिफरेंट है। Which bullet will hit the ground first, आपसे पूछा जा रहा है कौन सा बुलेट ग्राउंड को सबसे पहले हिट करेगा, यानी ग्राउंड पे सबसे पहले कौन पहुंचेगा, इस तरह से हम बोल सकते हैं। तो देखो जो बुलेट होता है, जो बुलेट है दोनों ही सेम हाइट से जो है क्या किया गया है, फायर किया गया है, क्योंकि उनको कैसे हमने फायर किया है, हॉरिजॉन्टली, यानी दोनों का हाइट क्या है, सेम है। अब यहाँ पे देखो सेम लोकेशन से भी वो क्या किया गया है, मतलब फायर किया गया है। तो यहाँ पे आपसे पूछा है कि कौन सा पहले पहुंचेगा, तो जो टाइम पीरियड होता है उसका फॉर्मूला होता है T equal to under root two H by G. अब यहाँ पे जब दोनों का हाइट सेम है तो यहाँ पे इसकी ग्रेविटी भी क्या होगी, सेम होगी, और हाइट तो सेम ही है। तो यहाँ पे क्या होगा, जो दोनों यहाँ पे क्या है, बुलेट है, वो एक साथ पहुंचे गए, both both will reach simultaneously, यानी जो दोनों बुलेट हैं वो एक साथ पहुंचेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ग्रेविटी और हाइट दोनों ही क्या है, सेम है। तो हमने इस फॉर्मूले से इसको देखा कि जो इसका टाइम पीरियड है वो हाइट और ग्रेविटेशन पे डिपेंड करता है, लेकिन हाइट सेम है, इस वजह से उनका ग्रेविटे ग्रेविटी भी सेम है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, both will reach simultaneously. Next question क्या है, if the light moving in a straight line bends by a small but fixed angle it may be a case of. एक लाइट है जो कि मूव कर रहा है स्ट्रेट लाइन यानी सीधी लाइन में, वो क्या करता है, fixed angle it may be a case of, वो बेंड कर जाता है, मतलब थोड़ा सा वो क्या कर जाता है, बेंड कर जाता है फिक्स्ड एंगल, यानी फिक्स्ड एंगल में। तो ये किसका केस है, देखो हमने एक पढ़ा है रिफ्रैक्शन, एक पढ़ा है रिफ्लेक्शन, दोनों में ही क्या होता है, जैसे ये एक सेकेंड, ये हमारा कोई सरफेस है, यहाँ पे एक लाइट आई इस तरह से, लाइट बीम आई, ये हो गया हमारा नॉर्मल, एक सेकेंड, ये हो गया हमारा नॉर्मल, और यहाँ से ये क्या कर गया, रिफ्लेक्ट कर गया। तो यहाँ पे क्या है, if the light moving in a straight line bends by a small, यानी वो आया और बेंड कर गया, तो ये हमारा क्या हो गया, रिफ्लेक्शन। या फिर हम क्या कहते हैं, मान लीजिए कोई एक लाइट बीम आई और वो दूसरे मीडियम में चली गई, ये हो गया हमारा नॉर्मल। अब वो दूसरे मीडियम में या तो नॉर्मल से अवे जाएगी या तो नॉर्मल के टुवर्ड जाएगी, जिस तरह का मीडियम होगा। यानी लाइट की बेंडिंग कहाँ पे हो रही है, या तो रिफ्लेक्शन में, ये है हमारा रिफ्लेक्शन, ये है रिफ्लेक्शन, ये है रिफ्रैक्शन, तो इन दोनों में बेंडिंग हो रही है, लेकिन यहाँ पे देखिए बेंडिंग हो रही है लेकिन ऑप्शन में ऐसा कुछ भी नहीं दिया है रिफ्लेक्शन या फिर रिफ्रैक्शन। तो ये जो लाइट बेंड हो रही है वो केस है रिफ्लेक्शन या फिर रिफ्रैक्शन का, लेकिन यहाँ पे डिफ्रे-, डिफ्रैक्शन, डिस्पर्जन, इंटरफेरेंस ये सब दिया है, तो ये सब ऑप्शन नहीं होंगे, यानी यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा none of the above. Next देखिए क्या है, as the wavelength is increase from violet to red the lumini, luminosity. तो यहाँ पे क्या है, आपसे बोल रहा है वेवलेंथ, तो ये हमको पता है विबग्योर, विबग्योर होता है, विबग्योर जिस तरह से हम वायलेट से राइट की तरफ, रेड की तरफ जाते हैं तो हमारा जो लैम्डा है यानी जो तरंग दैर्ध्य है, वेवलेंथ है, वो क्या करता है, इंक्रीज करता है। और आप देखेंगे जो ये ल्यूमिनोसिटी होती है और वेवलेंथ, इनके बीच में एक ग्राफ होता है इस तरह से, ये होता है हमारा वेवलेंथ, ये होता है रिलेटिव ल्यूमिनोसिटी। तो जैसे जैसे वेवलेंथ बढ़ेगा, जैसे जैसे वेवलेंथ बढ़ेगा ल्यूमिनोसिटी बढ़ेगी, और एक टाइम के बाद जब वेवलेंथ मैक्सिमम हो जाएगा उसके बाद जो हमारा ल्यूमिनोसिटी है वो क्या होगा, घटेगा। तो आप यहाँ पे क्या बोलेंगे, जो ल्यूमिनोसिटी है वो क्या होगा, first decrease, sorry first decrease नहीं, first increase then decrease, first increase then decrease, ये हमारा राइट आंसर यहाँ पे होगा, क्योंकि इनके बीच में जो ग्राफ है वो इस तरह से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, which of the following represent voltage. आपको यहाँ पे कौन वोल्टेज शो कर रहा है ये बताना है। वोल्टेज को ही हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल या फिर वोल्टेज जो होता है इसका फॉर्मूला होता है work done per unit charge, work done, work done per unit charge, ये होता है फॉर्मूला। अब यहाँ पे work done per unit charge नहीं, यहाँ पे ये मल्टीप्लाई किया है तो ये हमारा ऑप्शन नहीं होगा। ये वर्क डन यहाँ भी मल्टीप्लाई किया है, ये भी नहीं होगा, तो मोर देन वन तो होगा नहीं। अब यहाँ पे जो ऑप्शन फर्स्ट बचा वही हमारा करेक्ट ऑप्शन है, लेकिन आप बोलेंगे यहाँ करंट इनटू टाइम है। तो देखो जो चार्ज होता है, चार्ज, चार्ज इक्वल क्या होता है, आवेश इक्वल क्या होता है, current into time. Charge equal क्या होता है, करंट इनटू टाइम। तो हम इस चार्ज की जगह पे क्या रख देंगे, करंट इनटू टाइम। तो हमारा जो वोल्टेज हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, work done upon current into time, ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। सेकंड में क्या है, वहां पे वो अपान नहीं दिया है, यहाँ पे ये इसको मल्टीप्लाई कर दिया, जबकि यहाँ पे डिवाइड बाय चार्ज होना चाहिए था। तो वोल्टेज क्या होता है, work done per unit charge, work done per unit charge. और चार्ज इक्वल क्या होता है, करंट इनटू टाइम।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, the nucleus of the atom is positive. जो न्यूक्लियस होता है उसका एटम पॉजिटिव होता है, क्यों? Due to the presence of electrons around it, due to the presence of neutrons, due to the presence of proton, more than one of the above या फिर नन ऑफ the above. तो इलेक्ट्रॉन की वजह से ऐसा कुछ नहीं होता है, न्यूट्रॉन की वजह से नहीं। आपसे पूछा है कि न्यूक्लियस पे पॉजिटिव चार्ज, तो पॉजिटिव चार्ज कहाँ से आएगा? प्रोटॉन से। तो ये, ये भी सिंपल सा ही क्वेश्चन है, due to the presence of proton, ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है the least resistance obtained by using 2 ohm, 4 ohm, 1 ohm, 100 ohm. देखो यहाँ पे आपसे पूछा है कि लीस्ट रेजिस्टेंस यानी सबसे कम प्रतिरोध कब हम प्राप्त कर सकते हैं। तो देखो least resistance obtained by using 2 ohm, 4 ohm, 1 ohm, 100 ohm, लेकिन लीस्ट रेजिस्टेंस हम कब पाते हैं? जब हम इसको पैरेलल में अरेंज करते हैं। एक हमने आपको क्या बताया था, एक होता है सीरीज में हम अरेंज करते हैं, एक होता है कि हम उसको पैरेलल में अरेंज करें। अगर आपसे पूछे कि मैक्सिमम रेजिस्टेंस तो आप उसको सीरीज में लगाएंगे, लेकिन आपसे यहाँ पे पूछा है लीस्ट रेजिस्टेंस तो आप उसको पैरेलल में लगाएंगे। अब इन सबको पैरेलल में लगा दीजिए और आंसर निकाल लीजिए। तो क्या हो जाएगा हमारा वन बाई आर इक्विवेलेंट या फिर R total equal one by R one, R one की जगह two ohm plus one by R two यानी four ohm plus one by one ohm plus one by hundred ohm. और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो नीचे एलसीएम आ जाएगा हंड्रेड ओम, फिर टू से हंड्रेड आ जाएगा यहाँ पे पच्चीस ओम, पचास ओम प्लस वन प्लस हंड्रेड। और जब आप इसको ऐड करेंगे तो आ जाएगा one seventy one by hundred, one by R equivalent या फिर हाँ चलो इक्विवेलेंट ही लिख लेते हैं। ये आ गया हमारा one seventy one by hundred. और आर इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, R equivalent equal to hundred by one seventy one. अब देखो यहाँ पे इसको आपको डिवाइड करने की ज़रूरत नहीं है, आपको ऑप्शन दिया है less than hundred, less than two ohm या फिर लेस देन वन ओम। तो आप देखिए जब आप हंड्रेड को इससे भी बड़े किसी संख्या से डिवाइड करेंगे तो कहीं ना कहीं वो वन से लेस ही आएगा, यानी हंड्रेड को वन सेवेंटी वन से जब आप डिवाइड करेंगे तो वन ओम से कम आएगा, यानी यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा लेस देन वन ओम। जब भी आपसे लीस्ट रेजिस्टेंस पूछे तो आप उसको पैरेलली अरेंज कर दीजिए, जब भी आपसे मैक्सिमम रेजिस्टेंस पूछे तो आप उसको सीरीज में लगा दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है the area under velocity time graph for a particle in a given interval of time. तो ये तो बहुत ही आपको मैं कब मतलब जितने भी आप प्रीवियस ईयर लगाएंगे सब में ये क्वेश्चन पूछा ही जाता है किसी ना किसी तरह। ये हो गया हमारा वेलोसिटी, ये हो गया टाइम। वेलोसिटी टाइम ग्राफ आपको क्या देता है, तो जो वेलोसिटी टाइम ग्राफ होता है वो आपको डिस्प्लेसमेंट देता है। बहुत ही इजी है, डिस्प्लेसमेंट।
वो है गर्मी गर्मी गर्मी। देखो क्या है, the resistivity of a given conductor depend upon, जो रेजिस्टिविटी होता है किसी भी कंडक्टर का वो किस पे डिपेंड करता है ये हमको बताना है। तो देखो रेजिस्टिविटी क्या होता क्या है, रेजिस्टिविटी किसी भी मटेरियल की क्या होती है, प्रॉपर्टी होती है। क्या होती है, प्रॉपर्टी होती है जो कि डिपेंड करता है इसके नेचर पे, यानी मटेरियल का नेचर कैसा है इस पे डिपेंड करता है या फिर उसके टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। ये दो चीज़ों पे डिपेंड करता है, या तो उस मटेरियल के नेचर पे या फिर उसके टेम्परेचर पे। तो यहाँ पे टेम्परेचर जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन जो रेजिस्टिविटी होता है वो लेंथ पे या फिर एरिया पे या फिर हम बात करें डेंसिटी पे, इन सब चीज़ों पे डिपेंड नहीं करता। लेंथ पे, एरिया पे, डेंसिटी पे, इन सब चीज़ों पे डिपेंड नहीं करता। रेजिस्टिविटी किसी भी मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है जो कि उस, उस मटेरियल के नेचर पे या फिर उसके टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, टेम्परेचर। क्या हो जाएगा, टेम्परेचर। तो दो तीन क्वेश्चन और हैं, इसको फ्रेंड्स हम जो है किसी और वीडियो में, अभी मैं बीपीएससी का आपको और भी क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगी। अभी बीपीएससी ट्री 3.0 भी सॉल्व करवाना है, तो उसके साथ में जो चार पांच क्वेश्चन बचे हैं उसको भी हम यहाँ पे इंक्लूड कर लेंगे इस वीडियो में। यहीं तक नहीं, रुको, पहले सबसे पहले आप अपना फीडबैक देना मत भूलना। आपको एक्सप्लेनेशन कैसा लगता है या फिर जो भी अगर आपको कोई सजेशन देना हो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, या फिर कहीं कोई कंफ्यूजन हो उसको भी लिख सकते हैं। इस वीडियो में यहीं तक, मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, be happy, be positive.